जिंदगी की एक खास बात होती है, जब आप अपने ही परिवार, दोस्तों या रिश्तेदारों से लड़ते हैं तो आपको और लड़ाने वाले खूब मिल जाएंगे, पर जब आप अपने सारे गिले शिकवे भुलाकर एक होना चाहेंगे तो उनसे वो बर्दाश्त नहीं होगा। अंदर ही अंदर वो परेशान होंगे, बेचैन हो जाएंगे। यही हाल है राजस्थान में BJP का, क्योंकि जो BJP अभी तक Pilot और Gehlot की लड़ाई के चूल्हे पर अपनी रोटियां सेक रही थी, उनसे अब Pilot और Gehlot को एक साथ एक मंच पर देखा तक नहीं जा रहा है। नमस्कार, मेरा नाम है चेतना और आप देखना शुरू कर चुके हैं राजस्थान Samvad. CM Ashok Gehlot ने BJP को एक नहीं बल्कि दो दो झटके दे डाले हैं। पहले ऐतिहासिक budget पेश किया, फिर Pilot के साथ किसान सम्मेलनों में शिरकत की। sachin Pilot और ashok gehlot के इस एकता से BJP बेचैन है। BJP खेमे में इसे खलबली मची हुई है। इसके बाद सरकार गिराने का दावा करने वाली भाजपाई तिकड़ी एक बार फिर से सक्रिय हो गई है। नेता प्रतिपक्ष Gulabchand Kataria ने फिर से कहा कि जिस दिन मंत्रिमंडल का विस्तार होगा उसी दिन सरकार धराशायी हो जाएगी। Kataria के इस बयान पर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया और उपनेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore भी उनकी हां में हां मिलाते हुए नजर आ रहे हैं। CM Ashok Gehlot की ओर से अब तक का सबसे लंबा और घोषणाओं के अंबार वाला budget पेश करने के बाद भाजपाई संभले भी नहीं थे कि हाल ही में हुए किसान सम्मेलनों में कांग्रेस की एकता की तस्वीर से वे फिर परेशान हो गए। सरकार के गिरने के बयान देने वाले भाजपाई दिग्गजों को ये तस्वीरें भी दिखावे की नजर आ रही हैं। इसमें भी वो फूट का तड़का ढूंढ रहे हैं। उसके बाद नेता प्रतिपक्ष Kataria तो यहां तक बोल गए कि Pilot Gehlot के रिश्तों में गांठें पड़ी हुई हैं, ये रिश्ते कभी भी सामान्य नहीं हो सकते। Kataria की माने तो जिस दिन मंत्रिमंडल का विस्तार होगा उसी दिन सरकार धराशायी हो जाएगी। Rajendra Rathore ने भी Kataria की ही बात को कुछ ऐसे ही शब्दों में आगे बढ़ाया। कांग्रेस की फूट को मुद्दा बनाकर उपचुनाव जीतने के सपने देखने वाली BJP के मंसूबों पर फिलहाल तो पानी फिर गया है। कांग्रेस के नेताओं की नजदीकियां उसे हैरान कर रही हैं। सरकार गिराने और मध्यावधि चुनाव की भविष्यवाणी करने वाले भाजपाई बयानवीर इन तस्वीरों को बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहे हैं। कांग्रेस के नेताओं के बीच मिटते गिले शिकवे उसके लिए सिरदर्द बन रहे हैं। प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया कांग्रेस खेमे में कलह की पूरी गुंजाइश के पीछे अलग-अलग तर्क दे रहे हैं, लेकिन वो फिलहाल तो किसी के भी गले उतरते नहीं दिख रहे। प्रदेश में किसान सम्मेलनों के बीच सरकार के budget के खूब चर्चे हैं। सरकार बदली फिजा को उपचुनाव तक बरकरार रखना चाहती है ताकि कांग्रेस की फूट में जीत के भाजपाई मंसूबे किसी भी सूरत में कामयाब नहीं हो सके। अब जो दरारें दूर से दिख जाया करती थी वो जब अपने आप भर रही हो तो सबसे पहली और आखिरी परेशानी आपके पड़ोसी को ही होगी। वो हर रोज ये कोशिश करेगा कि वो दरारें भरे ही ना। BJP भी अभी कांग्रेस के लिए वही काम कर रही है, पर समय बड़ा बलवान होता है, ये सब कुछ बदल सकता है।
तो ये थी राजस्थान की राजनीति पर हमारी एक खास रिपोर्ट। कैसे लगी आपको ये रिपोर्ट, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही ऐसे ही राजस्थान की राजनीति में अपडेट रहने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल राजस्थान Samvad को। क्या आप भी इस जमाने में ईयरफोन यूज कर रहे हैं जिसका हर बार वायर टूटने का डर रहता है? अगर आपको ईयरफोन के बजट में ब्लूटूथ नेक बैंड मिल जाए, वो भी इंडियन ब्रांड के साथ, तो कैसा रहेगा? जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ जागीदार शॉपिंग ऐप की, जो खास आपके लिए लेकर आया है ऑल ब्लूटूथ नेक बैंड पर स्पेशल डिस्काउंट। तो आज ही डाउनलोड करें जागीदार शॉपिंग ऐप।